Sampling प्रोसीजर यानी कि Method of Sampling, यानी कि कैसे पॉपुलेशन में से आप जो है Sampling Frame बनाते हो, Sampling Frame में से सैंपल्स को चूज करते हैं। How should be choose the respondents, यानी रिस्पॉन्डेंट्स यानी कि आपके सैंपल्स जिनसे आपको डेटा कलेक्ट करना होता है रिसर्च के लिए। तो इसके दो टेक्निक होते हैं। एक Probability Sampling technique होता है जिसका मतलब होता है कि सभी लोगों के इक्वल चांस होते हैं कि वो Sample में सेलेक्ट हो जाए, यानी कि एक हमारे नज़दीक खड़ा है और एक हमारे दूर खड़ा है, तो दोनों के इक्वल चांस हैं, ये भी सेलेक्ट हो सकता है वो भी सेलेक्ट हो सकता है। वहीं पे Non Probability Sampling technique में क्या होता है कि सबके इक्वल चांस नहीं होते हैं, जो हमारे पास नज़दीक होगा अपनी कन्वीनियंस सुविधा के हिसाब से हम नज़दीक वाले से डेटा कलेक्ट कर लेंगे, या फिर हो सकता है कि हमको इससे मतलब नहीं, हम उससे सेलेक्ट करेंगे। तो यानी कि यहाँ पे इक्वल चांस सभी के नहीं होते, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ डिफरेंसेस, चाहे वो नज़दीक के होने की वजह से, चाहे वो नॉलेजेबल होने की वजह से, कोई और रीजन से जो है इक्वल चांस नहीं होता है। तो जिसमें इक्वल चांस होते सभी पॉपुलेशन में सभी एलिमेंट के Sample में चूज होने के वो प्रोबेबिलिटी, जिसमें सबके इक्वल चांस नहीं होते वो Non Probability Sampling technique होता है। अब हम एक एक करके सभी के टाइप देखेंगे। तो सबसे पहले हम चलेंगे Probability Sampling technique पे। तो Probability Sampling technique में सबसे पहला टाइप है Simple Random Sampling, जिसमें कि every member of population has equal chance of selection. जैसा कि आप जानते हैं लॉटरी सिस्टम, तो लॉटरी में क्या होता है कि सभी लोगों के टिकट को काट कर एक जो है बकेट में या फिर बाउल में जो है डाल दिया जाता है, फिर उसको मिक्स किया जाता है, फिर ऐसे ही रेंडमली किसी का ही निकाल लिया जाता है। तो उसमें क्या होता है कि सबके इक्वल चांस है, किसी का भी टोकन आ सकता है, किसी का भी चिट ऊपर आ सकता है। तो Sampling Frame should include the whole population. Sampling Frame में सभी पॉपुलेशन होते हैं। यहाँ पे जो है ये नहीं कि आपने कुछ लोगों को सेलेक्ट किया, सभी पूरे पॉपुलेशन को डाल दिया जाता है, उसमें फिर इंक्लूड कर लिया जाता है, फिर उसमें से रैंडमली किसी को भी सेलेक्ट कर लिया जाता है। आप सपोज करिए आपको पचास का Sample चाहिए था, तो आप पचास जो है रैंडमली पचास लोगों को उसमें से चूज कर लेंगे, ठीक। तो लॉटरी मेथड उसका एक एग्जाम्पल होता है। तो ये Probability Sampling technique है। भाई बकेट में जितने भी लिस्ट है सबके इक्वल चांस है, कोई भी आ सकता है। क्लियर। नेक्स्ट आपका है Probability Sampling technique का, that is stratified Sample या फिर stratified random sampling. The population is divided into mutually exclusive groups such as groups and random samples are drawn from each group. तो यहाँ पे स्ट्रेटिफाइड, देखिए स्ट्रेटिफाइड मतलब स्ट्रेटा, स्ट्रेटा मतलब होता है ग्रुप। क्या होता है स्ट्रेटा मतलब ग्रुप। तो जो पॉपुलेशन है उसको हम सब ग्रुप्स में डिवाइड कर देते हैं, चाहे जेंडर के बेस पे, एज के बेस पे, इनकम के बेस पे, जॉब रोल के बेस पे। तो हमने उनको जो है अलग अलग ग्रुप में डिवाइड कर दिया। अब हम क्या करेंगे, सब में से सारे ग्रुप में से रैंडमली जितने Sample हमें चाहिए थे उतना हम रैंडमली ड्रॉ कर लेंगे। अब सपोज करिए एक जेंडर का बना दिया, एक एज का बना दिया, एक इनकम का बना दिया हमने ग्रुप। अब जो है हमें पचास लोग चाहिए थे, तो जो है या सौ लोग चाहिए थे, तो हमने पच्चीस जेंडर से ले लिए, पच्चीस एज वाले ग्रुप से ले लिए, पच्चीस इनकम से ले लिए, पच्चीस किसी दूसरे ग्रुप से ले लिए। तो इस तरीके से जो है आप क्या करते हो, यहाँ पे स्ट्रेटा बनाते हो। तो ग्रुप बना के ग्रुप बना के सब में से रैंडमली आप सेलेक्ट कर लेते हो। तो वो that is stratified random sampling. Stratified random sampling. देखिए म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब क्या होता है? म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब होता है कि elements belong to one stratum, यानी कि अगर मैं इस ग्रुप में हूँ तो मैं दूसरे ग्रुप में नहीं हूँगा, ठीक है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव।
आ, एक बंदा जो अगर किसी एक ग्रुप में है तो वो फिर दूसरे ग्रुप में इंक्लूड नहीं किया जा सकता। तो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव ग्रुप होना चाहिए स्ट्रेटिफाइड रैंडम Sampling. यहाँ पे भी कहीं पे आता है कि प्रपोर्शन और प्रोपोर्शनेट और डिसप्रपोर्शनेट। प्रोपोर्शनेट यानी कि सभी में से इक्वल इक्वल प्रपोर्शन लिया जाएगा। डिसप्रपोर्शनेट मतलब कि किसी में से ट्वेंटी परसेंट तो किसी ग्रुप में से थर्टी परसेंट, किसी ग्रुप में से फोर्टी परसेंट हम Sample ले लेते हैं। तो स्ट्रेटिफाइड रैंडम Sampling सिंपल सा ग्रुप बनाएंगे, ग्रुप बनाने के बाद वो ग्रुप कैसा होना चाहिए, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होना चाहिए और हर ग्रुप में से रैंडमली हम जितना हमें Sample लेना है उतना हम ले लेंगे। नेक्स्ट आपका Probability Sampling technique आता है Systematic sampling. तो देखिए Systematic sampling में क्या होता है कि एक सिस्टम को फॉलो किया जाता है, यानी कि इसमें क्या होता है कि जो पहला Sample होता है, पचास चाहिए आपको सपोज करिए, तो पहला जो होगा वो रैंडमली आप ड्रॉ कर लेंगे, उसके बाद एक सिस्टम फॉलो करेंगे, यानी कि हर हर दसवां, मतलब कि पहला लिया, पहले के बाद दसवां लेंगे, दसवें के बाद फिर बीसवां लेंगे, बीसवें के बाद तीसवां लेंगे, इस तरीके से एक सिस्टम फॉलो होगा। क्लियर। तो यहाँ पे पहला जो होता है वो खाली रैंडम होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि पहले हम जो पॉपुलेशन है, जो पॉपुलेशन होता है उसको हम अरेंज कर लेते हैं। अरेंज कर लेते हैं किसमें, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में, चाहे घटते हुए क्रम में करें चाहे बढ़ते हुए क्रम में करें। उसके बाद आप जो है पहला जो है वो Sample रैंडम Sample ले लेंगे। उसके बाद जो एक Sampling इंटरवल निकाला जाता है, जो सिस्टम फॉलो होता है वो Sampling इंटरवल होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो पॉपुलेशन की साइज़ होती है हम उसको डिवाइड करते हैं साइज ऑफ Sample, यानी कि सपोज करिए पॉपुलेशन एक हज़ार है और हमको उसमें से सौ Sample चाहिए तो उस एक हज़ार को हम सौ से डिवाइड कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा। तो उसके बेसिस पर हर दसवां एलिमेंट हम लेते चले जाएंगे। तो यही होता है सिस्टमेटिक जो है Sampling technique. तो यहाँ पे क्या होता है, random number is selected from one to K, यानी कि सपोज करिए वन से के तक आपका पॉपुलेशन है तो उसमें से एक रैंडम हम सेलेक्ट कर लेंगे। सपोज करिए आपने सी चूज किया, अब C plus K, C plus two K, C plus three K, C plus four K, जितना जो भी नंबर आएगा वही हमारा जो है Sample में इंक्लूड होता चला जाता है। तो Systematic sampling. नेक्स्ट है Probability Sampling technique पे, दैट इज क्लस्टर यानी कि एरिया Sampling. तो यहाँ पे क्या होता है कि क्लस्टर में फॉर्म कर देते हैं, जैसे लखनऊ, बनारस, इलाहाबाद या फिर आपका जो है बलिया, मऊ, ये सब अलग अलग क्लस्टर हो गए, एरिया हो गया। फिर सभी लोगों से हम सभी जगह से हम जो है रैंडमली Sample को ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये थी क्लस्टर यानी कि एरिया के बेसिस पे Sampling. एक तरीके का स्ट्रेटिफाइड जो होता है उसी तरीके से क्लस्टर होता है। स्ट्रेटिफाइड में आपने जो है एरिया वाइज नहीं बल्कि जेंडर, इनकम, एज, इन सब के ग्रुप के बेसिस पर डिवाइड किया। यहाँ क्लस्टर में हम क्या करते हैं कि एरिया वाइज डिवाइड कर देते हैं और उसके बाद जो है हर एरिया से हम जो है रैंडमली कुछ लोगों को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो ये क्लस्टर नहीं एरिया Sampling कहलाता है। क्लियर। उसके बाद आता है next, that is non probability sampling technique. तो Non Probability Sampling technique में सबके इक्वल चांस नहीं होते, यानी कि पॉपुलेशन में जितने भी एलिमेंट होंगे सबके इक्वल चांस नहीं होंगे कि वो हमारे Sample में इंक्लूड हो सके। तो Convenience sampling, तो इसमें क्या आता है Non Probability में, पहला कन्वीनियंस। कन्वीनियंस मतलब आते हैं सुविधाजनक, यानी कि अपने हिसाब से आप लखनऊ में रहते हैं और लखनऊ से ही आपको कोई रिसर्च करना, डेटा कलेक्ट करना, तो आप क्या करोगे ना कि आप लखनऊ के आसपास के जो लोग हैं उन्हीं से डेटा कलेक्ट कर लोगे। आप क्या करोगे, यूपी के ऊपर कोई स्टडी कर रहे हो तो लखनऊ से डेटा कलेक्ट करके यूपी के ऊपर जनरलाइजेशन कर देते हैं। ठीक, तो कन्वीनियंस, हम लखनऊ बाहर बनारस और इलाहाबाद इन सब जगह कहाँ से डेटा कलेक्ट करेंगे, लखनऊ से Sample चूज कर लेते हैं, दैट इज कन्वीनियंस. क्लियर.
नेक्स्ट आता है आपका पर्पजिव Sample, यानी कि Judgement sampling कहते हैं इसको हम। Non probability टेक्निक है ये, जजमेंट या पर्पजिव Sampling technique. यहाँ पे पर्पज के हिसाब से या फिर जजमेंट के हिसाब से हम क्या कहते हैं, डेटा कलेक्ट करते हैं। Researcher selects population member who are good prospect for accurate information. Researcher using their expertise to select a sample. यानी सपोज करिए कि आपको जो है आ, कोई डेटा कलेक्ट करना है तो आप किसी एक्सपर्ट के पास चले गए, उनसे बोले कि सर हम कहाँ से डेटा कलेक्ट कर लें, उन्होंने बताया कि आप जो है इस एरिया में चले जाओ, वहाँ पर आपको इससे रिगार्डिंग डेटा अच्छे से मिलेगा, आप वहाँ जाते हो डेटा कलेक्ट करके चले आते हो। क्लियर। तो जजमेंट या फिर पर्पज, इसको हम डेल्फी Sampling technique भी कहते हैं, डेल्फी मेथड, यानी कि जहाँ पे हम एक्सपर्टीज़ का जो है GUIDANCE लेते हैं। तो जजमेंट या पर्पज, अपने पर्पज के हिसाब से आप कर लीजिए। आपको आपको सपोज करिए कि आपको अर्बन एरिया का डेटा कलेक्ट करना है तो किसी भी अर्बन सिटी में चले गए, वहाँ से डेटा कलेक्ट कर लिया। आपको रूरल एरिया का ही ऊपर रिसर्च करना है तो आप रूरल एरिया में चले गए, वहाँ से डेटा कलेक्ट कर लिया। तो पर्पज के हिसाब से जो है यहाँ पे हम जो है Sampling कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका Non probability sampling technique, that is quota sampling. यहाँ पे क्या होता है कि कोटा डिवाइड कर दिया जाता है, टेलर्ड Sample होता है, यानी टेलर्ड Sample यानी कि इस ग्रुप से इतना, इस ग्रुप से इतना। आप सपोज करें कि आपको जो है यूपी में ही रिसर्च करना है तो आप क्या करोगे कि आप जो है होमोजीनियस ग्रुप डेवलप कर दोगे और उसके बाद जो वहाँ से हर ग्रुप में से एक फिक्स्ड अमाउंट रेशियो में जो है आप Sample को चार्ज करोगे। जैसे कि एक आपने ग्रुप बना लिया फीमेल का, एक आपने ग्रुप बना लिया मेल का, तो अब फीमेल में से आप फिक्स कर दोगे कि फीमेल से 45% ही हम जो है Sample में इंक्लूड करेंगे और मेल से 55% लोगों को हम जो है अपने Sample में इंक्लूड करेंगे। तो ये कोटा फिक्स हो जाता है, ठीक है। Data is collected from a homogeneous group, जैसे कि 45% फीमेल 55% मेल, तो ये कोटा Sampling हो गया। कोटा आपने फिक्स कर दिया, बच्चों से हमें सिर्फ इतना ही लेने हैं, मेल से हमें सिर्फ इतना ही लेने हैं और फीमेल से हमें इतने लेने हैं। एजेड या फिर आप जो है कर लो एज वाइज कर लिए तो 20 साल के इतने, 40 साल के इतने, 60 साल के इतने, आपने फिक्स कर दिया। कोटा डिवाइड कर, जैसे कोटा तो है रिजर्वेशन में होता है कि 33% इनके लिए रिजर्वेशन है, 51% जो है जनरल कैटेगरी में आता है। तो इस तरीके से आप कोटा भी यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं। तो ये भी क्या है अपनी सुविधा के हिसाब से है, जिसमें से जितना चाहिए तो उतना आपने डिवाइड कर लेते हैं। यहाँ पे सबके इक्वल चांस नहीं है, इसलिए नॉन Sampling में आ जाता है, Non probability में। नेक्स्ट है जो है Non probability sampling technique पे, that is snow ball sampling. आपने स्नो बॉल कभी स्नो बर्फ़ का गोला बनाया है? आप बर्फ़ का गोला बनाइए, उसको तोड़िए तो तोड़ेंगे तो देखेंगे बहुत सारे उसमें से एक स्नो बॉल से बहुत सारे स्नो निकल जाते हैं। तो एक तरीके का है मार्केटिंग, आपने देखा होगा चैन मार्केटिंग जिसमें होता है, चैन डेवलप कहती है। तो यहाँ पे भी यही होता है, पार्टिसिपेंट्स वाया अदर पार्टिसिपेंट्स, यानी कि एक आपने पार्टिसिपेंट को पकड़ा, आपने उससे जो है डेटा कलेक्ट किया, अब आप उससे रेफरेंस मांगते हो कि भैया आप कम से कम दो या तीन लोगों का रेफरेंस दे दीजिए जिनसे हम ये डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। वो दो या तीन का डेटा दे देगा। अब आप उन दोनों तीनों से डेटा कलेक्ट करोगे तो वो दो तीन से भी जो है तीनों लोगों से भी आप जो है दो दो तीन तीन का रेफरेंस मांगोगे। तो इस तरीके से आपके पास जो है डेटा कलेक्ट होता चला जाता है और आपको रिस्पॉन्डेंट ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ती, एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, ऐसे बनते चला जाता है। और आपको जितने लोग जितने लोगों से डेटा कलेक्ट करना था वहाँ तक जाइए, उसके बाद जब आपका कंप्लीट हो जाए आप वहीं पर स्टॉप कर देंगे अपना डेटा कलेक्शन। तो स्नो बॉल Sampling यानी कि एक पार्टिसिपेंट से दूसरा, दूसरे से तीसरा, तीसरे के रेफरेंस से चौथा, इस तरीके से आप जो है अपने Sample को यहाँ पे कलेक्ट कर लेते हैं। ये भी क्या है, Non probability है, सबके इक्वल चांस नहीं है। उसने जिसको बताया उसी के पास जाएंगे, अब दूसरे वाले के चांस खत्म, अगर उसने किसी और को बताया तो उसके पास चले जाते तो उसका चांस खत्म। तो यहाँ पे सबके इक्वल चांस नहीं होते कि वो आपके Sample में कलेक्ट हो जाए। तो ये probability and non probability sampling technique थे। तो प्रोबेबिलिटी में आपने देखा सबसे पहले Simple Random Sampling technique था, स्ट्रेटिफाइड रैंडम Sampling था, Systematic sampling था और क्लस्टर यानी एरिया Sampling था। उसके बाद Non Probability Sampling technique में आपने देखा Convenience sampling, जजमेंट या पर्पजिव Sampling, कोटा Sampling और स्नोबॉल Sampling technique. तो ये क्या है, Sample चूज करने के तरीके, Method of Sampling, यानी कि कैसे पॉपुलेशन में से आप जो है Sample को चूज कर सकते हैं। Wish you all the best, keep watching.